दोस्तो इस वक्त की बेहत बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है जहां पर दोस्तो पहले मुकाबले के लिए मुंबई इंडियन्स की प्लेंग 11 हुई घोशित इन 11 खेलाडियों के साथ उतरेगी मुंबई की टीम हेलो दोस्तो सब्सक्राइब आप सबी का फिर से हमारी यूट्यूब चैनल करके देखो जी में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि 19 सितंबर को मुंबई इंडियन्स और 24 सुपर किंग्स का पहला मुकाबला खेला जाने वाला है और इस मुकाबले क मुंबई इंडियन्स की प्लेंग 11 गोशित हो चुकी है कौन से 11 खिलाडियों के साथ मुंबई इंडियन्स की टीम मैदान पर उतरने वाली है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से विस्तार से बताने वाले हैं लेकिन उस से पहले दोस्तो अगर आप भ इना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो आईपियल 2020 की शुरुआत जल्दी ही होने वाली है आईपियल 2020 को शुरू होने में अभी सिर्फ एक दिन बचा हुआ है आईपियल का पहला मुकाबला 19 सितंबर को खेला जाएगा और इसका अंतिम और फाइन मेदान पर खेला जाएगा दोस्तो इस मुकाबले को शाम साड़े साथ बज़े से आप देख सकते हो टीवी पर देखना है तो स्टांस पोस्ट नेटवर्क पर देख सकते हो और मुबाइल पर देखना है तो होट स्टार एप्लिकेशन के जरिये से आप इस मुकाबले को दे आप जीता है और दोस्तो ऐसे में यहां पर मुंबई इंडियन्स की टीम आई पिल 2020 में भी काफी ज़दा मजबूत नजर आ रही है क्योंकि दोस्तो आप सभी को बता दी कि मुंबई इंडियन्स की टीम में अब बहुत सारी युआ खिलाडियों की वापसी हो गई है साथी मे दिगज खिलाडी उनके टीम में शामिल हो गए है जिसकी वजह से इस बार मुंबई इंडियन्स की टीम धमाकेदार शुरुआत कर सकती है तो चलिए दोस्तो अब जान लेते हैं 19 सितमब को होने वाले पहले मुकाबले के लिए चन्ने सुपर किंग्स की खिलाब मुंबई इंडियन्स की वह कौन से 11 धाकड खिलाडी हैं जो मैदान पर उतरने वाले हैं तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं दोस्तो नमबर एक पर आते हैं रोहीद शर्मा जी हां दोस्तो आप सभी को बताया दी कि मुंबई इंडियन्स के कप्तान रोहीद शर्मा ने टीम को चा बहुत ही ज़्यदा मजबूत हो जाती है और वह बहतरीन तरीके से बल्लेबाजी कर सकते हैं दोस्तो रोहीद शर्मा नमबर एक पर आकर सलामी बल्लेबाज के तोर पर शांदार प्रदशन करते हैं और अपने टीम को शांदार तरीके से आगे बढ़ाते हैं और अपने टी जिहां दोस्तों टीम के कप्तान रोहिद सिर्मा के साथ दूसरे ओपनर के तोर पर साउध अफरिका करकेट टीम के युवा कप्तान क्विंटन डीकॉक आप सभी को ओपनिंग करती हुए दिखाई देंगे और उनको प्लेंग लिए उनमें भी शामिल किया जाएगा असल में दोस्तों क्विंटन डीकॉक ने पिछले सीजन में टीम के लिए ओपनिंग करती हुए बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था और सभी लोगों का दिल भी जीता था ऐसे में दोस्तों परिनाम सुरूप अब कप्तान रोहीच हर्मा के पार्टनर के तोर पर क्विंटन डीकॉक आप सभी को मैदान पर दिखाई देंगे जी हाँ दोस्तों ऐसे में क्विंटन डीकॉक भी बहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं उमीद है कि पहले मकाबले में शानदार प्रदर्शन करें अब दोस्तों बात करते हैं नमबर तीन खिलाडी की जी हाँ दोस्तों नमबर तीन पर आते हैं सूरे कुमार यादो दोस्तों आ अगातार आईपेल और घरेलो क्रिकेट में बहुत भी शांदार प्रदेशन कर रहे हैं जिसकी वजह से उनको इस सीजन में भी मुका मिलेगा मुंबई की तरफ से खेलती हुए उन्होंने शांदार प्रदेशन किया है ऐसे में उम्मीद है कि आईपेल के पहले मुकाबले में भी शांदार प्रदेशन करें अब दोस्तो बात करते हैं नमबर चार खिलाडी के जिहां दोस्तो नमबर चार पर आते हैं इशान किशन दोस्तो कप्तान रोहीद शर्मा आईपेल 2020 के पहले मैच के प्लेंग इलेउन में यूआ विकेट कीपर बल्लेबाज इशान किशन को शांदार आईपी शांदार प्रदेशन किशन किया है और उमीद है कि आने वाले सभी मकाबलों में अच्छा प्रदेशन करें अब दोस्तों बात करते हैं नमबर पांच खिलाडी के जियां दोस्तों नमबर पांच पर आते हैं केरन पोलाड दोस्तों मुंबई इंडियंस की टीम में केरन पोलाड प्लेंग इले उनका हिसा ना हो ऐसा आपने शायद पहले कभी सुना होगा क्यूंकि दोस्तों केरन पोला साथी में 56 विकेट भी अपने नाम हासिल किये हैं तो ऐसे में यहां पर केरन पोलार भी बड़ी भूमे का दिबाते हुए नजर आएंगे अब दोस्तो बात करते हैं नमबर 6 खिलाडी के जियां दोस्तो नमबर 6 पर आते हैं हार्दीक पांडिया दोस्तो मुंबई इंडियस क स्टार तेज गेनबाजी ओल डाउंडर हार्दीक पांडिया का भी मुंबई इंडियस के पहले मैच के प्लिंग इलोन में शामिल होने का कोई भी शक नहीं है क्योंकि वह हार्दीक पांडिया मुंबई इंडियस के मुक्ष खिलाडी हैं हार्दीक पांडिया लगबग अंत अब दोस्तों बात करते हैं नमबर 7 खिलाड़ी कीजी हैं दोस्तों नमबर 7 पर आते हैं कुनाल पांडिया दोस्तो मुंबई इंडियन्स के भरोसिमंद स्पीन ओल्राउंडर कुनाल पांडिया 19 सितंबर को होने वाले पहले मैच में ही नहीं बलकि सभी मैचों के पिलेंगे लिए उनमें आप सभी को खेलती होए नज़र आएंगे दोस्तो कुनाल पांडिया एक बहतरीन स्पीन गेन बास हैं साथी में जरूत परने पर बल्ले बाजी भी कर सकते हैं दोस्तो आपने देखा होगा कि पांडिया बरदर्श रोहित सिर्मा के टीम में जरूर शामिल होते हैं और यह दो खिलाडी भी मुक्य हो चुके हैं आकोड़ों की बात करें तो कुनाल पांडिया ने 55 मुकाबले खेले हैं जिसमें 891 रन बनाए हैं और 40 विकेट हासिल किये हैं मतलब की बहतरीन प्रदर्शन हैं ऐसे में उनका होना भी लगबगता हैं अब दोस्त बात करते हैं नमबर 8 खिलाडी की जहां दोस्तो नमबर 8 पर आते हैं राहुल चेहर दोस्तो 19 सितंबर को रोहिद सिर्मा अपने टीम के स्पीन गेन बाजी यूनिट की जिम्मेदारी राहुल चेहर को सोब सकते हैं असल में दोस्तो शुरुआ से ही देखा जाता है कि कप्तान रोहिद सिर्मा कुनाल पांडिया के साथ एकोर स्पीनर के तोर पर राहुल चेहर को अपने टीम में अपने प्लिंग इलोन में शामिल करते हैं ऐसे में राहूल चेहर को पहले मैच के प्लेंग एलोन में खेलने का मौका जरूर मिलेगा साथी में राहूल चेहर भी चाहेंगे कि शांदार तरीके से प्रदेशन करें और टीम में अपनी जगह भी पकी करें अब दोस्तो बात करते हैं नमबर 9 खिलाडी की जी हाँ दोस्तो नमबर 9 पर आते हैं नाथन कुल्टर नाइल दोस्तो अस्तो लेक रिकेट टीम के तेज़ गेन बास को मुंबई इंडेस ने आई पिल 2020 के आॉक्शन में 8 करोड रुपई की रकम दे कर खरीदा है दोस्तो जस्ती बुमरा और ट्रेंट बोल्ट के साथ मिलकर कुल्टर नाइल भी पहली गेन बासी को बहुत ज्यादा मजबूती दे सकते हैं पहले मैच में शांदार पदर्शन करते हैं आंकडों की बात करें तो 28 टी 20 मुकाबले उन्होंने खेले हैं जिसमें 34 विकेट उन अपने टीम में शामिल किया है जबकि लसित मलिंगा आईपियल में इस बार हिस्सा नहीं होने वाले हैं तो ऐसे में ट्रेंट बोल्ट के साथ जिम्मेदारियां भी बढ़ती है कि टीम की तरब से शांदार गेन बासी करें और यहां पर मलिंगा के कमी महसूस नहीं होने दे अब दोस्तो बात करते हैं 11 खिलाडी की जहां दोस्तो 11 पर आते हैं जस्पीद बुमरा दोस्तो मुंबई इंडियंस की तेज गेन बास जस्पीद बुमरा आईपियल 2020 के पहले मैच में ही नहीं बल्कि सभी मैचों में आप सभी को प्लिंग ले उनका हिस्सा होते होए नज अब दोस्तो जस्पीद बुमरा मुंबई इंडियंस की तेज गेन बाजी एकाई करने तुरूत वा करते हुए नजर आएंगे ऐसे में देखने वाली बात होगे कि आईपियल 2020 के पहले मकाबले में जस्पीद मुरा किस तरह से प्रदिशन करते हैं ऐसे में दोस्तो आज की जितेगा चिनने की टीम जितेगी या फिर मुंबई की टीम जितेगे उसका जिवाब हमें कमेट बॉक्स में जरूर दे साथी में दोस्तो आपकी राय क्या है कमेट बॉक्स में जरूर लिखे और दोस्तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें इस वीडियो को पानी के लिए अभी हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और उसके बाद घंटे वाले बेल आइकन को जरूर दबाए तो चलिए दूस्तु आज की इस वीडियों बस इतना है